नमस्कार, आज हम लोग लीलाधर जगूड़ी के जीवन काल का अध्ययन करेंगे। लीलाधर जगूड़ी साहित्य अकादमी द्वारा पुरस्कृत हिंदी कवि हैं, जिनकी कृति अनुभव के आकाश में चांद को पुरस्कार प्राप्त हुए। लीलाधर जगूड़ी का जन्म धनगन गांव टिहरी उत्तराखंड में 1 जुलाई 1944 को हुआ। 11 वर्ष की अवस्था में घर से भागकर अनेक शहरों और प्रांतों में कई प्रकार की जीविका करते रहे। फलस्वरूप स्कूल और कॉलेज की शिक्षा में क्रमिकता का अभाव रहा। अतः उन्होंने हिंदी भाषा और साहित्य से एमए किया और सन 1966 से 1980 तक उन्होंने उत्तर प्रदेश के शासकीय विद्यालयों में शिक्षण कार्य किया। वे शिक्षक आंदोलन में सक्रिय रहे, शिक्षक संघ के अध्यक्ष भी रहे। सन 1981 में उत्तर प्रदेश सूचना व जनसंपर्क विभाग से संबंधित हुए और वहाँ की मासिक पत्रिका उत्तर प्रदेश के प्रधान संपादक भी बने। संप्रति के सेवामुक्त हैं और लेखन कार्य में आप भी, भी सक्रिय रूप से भाग ले रहे हैं। लीलाधर जुगाड़ी की प्रमुख काव्य कृति शंखमुखी शिखरों पर नाटक जारी है। इस यात्रा में रात अब भी मौजूद है, बची हुई पृथ्वी घबराई हुई शब्द भय भी शक्ति देता है। अनुभव के आकाश में चांद और ईश्वर की अध्यक्षता में उन्होंने एक नाटक भी लिखा, पांच बेटे। जुगाड़ी को अनुभव के आकाश में चांद नामक कविता संकलन पर उन्नीस सौ संतानवे में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। लीलाधर जगूड़ी की कविता जीवन और अनुभव के अप्रत्याशित विस्तारों में जाने की एक उत्कृष्ट कोशिश है। पिछले चार दशकों से अपने काव्य और भाषाई प्रयोग के कारण उनकी कविता हमेशा अपने समय में उपस्थित रहती है और उनके समकालिकता का इतिहास दर्ज होता दिखता है। समय और समकाल, भौतिक और आधि भौतिक, प्राकृतिक और बाजार, मिथक और टेक्नोलॉजी, दृश्य अदृश्य, पृथ्वी और उसमें मौजूद कीड़े तक का अस्तित्व उनकी कविताओं में परस्पर आते जाते रहते हैं। हस्तक्षेप करते, खलबली मचाते, उलट पुलट करते एक विस्मरणीय लोक की रचना करते हैं। यह वीडियो आप लीलाधर जगूड़ी के जीवन काल के अध्ययन के रूप में देख रहे थे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।